हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल studydialogues में। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है और इम्पॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि आज हम 2024-25 के budget को बहुत ही आसान भाषा में डिस्कस करेंगे और समझेंगे, ठीक है। और ये topic exam point of view से इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि budget से ही हमारे तीन चार क्वेश्चन एग्ज़ाम में आने ही आने होते हैं, ये पक्के हैं आने, ठीक है। और एग्जामिनर यहीं से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, तो इसीलिए हम इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और बीच में स्किप बिल्कुल ना करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं budget 2024 और 25 का। अब देखो, सबसे पहली बात ये है कि अनुच्छेद 112 है ना, अनुच्छेद मतलब आर्टिकल 112 में budget के बारे में बात करी गई है। अब ये जो आर्टिकल है 112 या फिर कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो इसके अंदर budget वर्ड को मेंशन नहीं किया गया है, हमें इस बात पर ध्यान देना है। Budget वर्ड बिल्कुल मेंशन नहीं किया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा गया है, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यू बन के आ सकता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में budget वर्ड है या नहीं है, और आता भी कई बार क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। तो क्या है यहाँ पर, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, ठीक है। और budget होता क्या है, तो ये पूरे एक साल का, एक वित्त वर्ष मतलब एक फाइनेंशियल ईयर का, पूरे फाइनेंशियल ईयर का सरकार की जो आय है उसकी व्यवस्था का लेखा जोखा होता है। अब जैसे कि हम अपने ऊपर अगर लेकर देखें, हमारी फैमिलीज़ में क्या होता है, इनकम आती है, है ना, सैलरी आती है, उसके हिसाब से हम लोगों के मम्मी पापा क्या करते हैं, खर्चे का अनुमान लगाते हैं कि इतनी स्कूल की फ़ीस देनी है, इतने का यहाँ पे सब्जी आएगी, है ना, इतने का आटा आएगा, इतने का दूध आएगा, मतलब ये सब चीज़ें होती हैं, है ना, कई सारी चीज़ें होती हैं। तो ऐसे ही जो हमारी सरकार है वो भी ये एस्टिमेट लगाती है कि हमारी इनकम कहाँ कहाँ से आएगी, अलग अलग स्रोतों से जो इनकम आती है वो, और हमें इस इनकम को प्रूडेंटली अपने एक सही और समझदार माइंड से कहाँ कहाँ पर लगाना है, ये सारी बातें budget में करी जाती हैं, ठीक है। तो जैसे एक परिवार का budget होता है उसी तरह से सरकार का budget होता है, तो हम वो सरकार के budget की ही बात यहाँ पर कर रहे हैं। अब देखो, अब आर्टिकल 114 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि ये जो budget जो हमारा पार्लियामेंट में डिस्कस करा जाता है उसके बाद एप्रोप्रिएशन बिल आता है। एप्रोप्रिएशन बिल आए बगैर हम इस पैसे को, हम का मतलब है कि सरकार इस पैसे को नहीं निकाल सकती। पहले एक लॉ के अकॉर्डिंग एप्रोप्रिएशन बिल आएगा, फिर वहाँ पे जाके वोटिंग होगी कि आपको इतना ग्रांट दिया जाता है, इतना पैसा दिया जाता है, तब जाके ये पैसा सरकार को मिलेगा। फिर सरकारें इस पैसे को अलग-अलग पॉलिसी और स्कीम्स में खर्च करेंगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है 114, तो 112 हो गया और 114 हो गया, ठीक है। अब 1 फरवरी 2024 को अंतरिम budget आया है हमारा। किसने दिया है? निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री ने दिया है। हमारी वित्त मंत्री कौन है? फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? निर्मला सीतारमन, इन्होंने पेश करा है ये। अब ये जो budget आया है ना, ये इन इंटरिम budget है या अंतरिम budget है, ये रेगुलर एनुअल budget नहीं है। अब इंटरिम budget और एनुअल budget में क्या डिफरेंस होता है? देखो, इंटरिम budget उस साल आता है जिस साल सरकार के लोकसभा के इलेक्शन होने वाले होते हैं। तो अभी ये जो 2024 है, है ना, इसमें लोकसभा के इलेक्शन होने वाले हैं, तो इस साल का जो budget आया है वो इंटरिम budget है। ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर कि इंटरिम budget होता क्या है। अब देखो, ये जो budget बनाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये किसकी होती है? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर। अब ऐसे ही क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में एमसीक्यूज के रूप में पूछे जाते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो अब देखिए, हमारा जो चैनल है ना, उस पर हम लोग आ, हमारी जो सीरीज़ है एमसीक्यूज़ की सीरीज़ है, एक जीएस की है और एक है पॉलिटी की। यहाँ पर हम लोग एमसीक्यूज़ करवाते हैं और इतने इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं कि आपकी पूरी पॉलिटी आपको इनके आंसर्स देखने के लिए कोई बुक वगैरह नहीं खोलनी पड़ेगी, ना ही कोई इंटरनेट खोलना पड़ेगा। आपकी पूरी पॉलिटी जो कि बहुत ज़्यादा कठिन होती है समझना, वो हमने समझा रखी है और एमसीक्यूज़ करवा रखे हैं और ये हमारी सीरीज चलती रहती है। इसी तरह से जीएस की भी है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और हमारे यहाँ पर ट्रिक्स जो हैं इनके वीडियोस भी हैं और हम लोग मेंस आंसर राइटिंग के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं हम लोग वो भी करवाते हैं, ठीक है। और हमारी जो मंथली मैगजीन्स है हर महीने की करंट अफेयर की, वो भी हम लोग कवर करवाते हैं। और अगर आपने हमारा ये ये सीरीज़ को फॉलो कर लिया तो मेरी गारंटी आपके बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। और 2023 की 2023 की ईयरली मैगजीन जो है करंट अफेयर इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट वो भी हमने कवर करवा रखा है जनवरी से लेकर के दिसंबर तक का, ये दो वीडियोस में करवा रखा है। और इसी तरह से स्पोर्ट्स भी हमने कवर करवा रखा है। तो चलिए, तो ये तो हुई हमारी इसके बाद। अब हम देख लेते हैं कि इंटरिम budget और फुल budget में क्या डिफरेंस होता है। अभी मैं जो मैंने आपको बताया है कि इंटरिम budget कब आता है, जिस साल लोकसभा के इलेक्शन होने वाले होते हैं उस साल आता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, अब देखिए एक फाइनेंशियल ईयर जो होता है वो एक अप्रैल से लेकर के कब तक का होता है, 31 मार्च तक का होता है, ठीक है। तो अभी 2023 का जो पिछले साल जो budget आया था उसमें 31 मार्च तक का पैसा दे दिया है। अब जो इलेक्शन होने हैं वो होने हैं मई में, तो अभी कुछ महीने ऐसे हैं जो हमें क्या करना है कि हमें पैसा चाहिए, मतलब सरकार को पैसा चाहिए खर्चा करने के लिए, क्योंकि अभी जो उसके पास पैसा था वो सिर्फ 31 मार्च तक का ही तो पैसा था।
अब आगे के खर्चे के लिए यहाँ पर क्या होगा, छोटा सा budget आएगा जिसको हम बोलेंगे इंटरिम budget. तो ये जो इंटरिम budget है ना, ये, ये इसी वाली बात है कि छोटा सा budget आएगा, क्योंकि अभी क्या होगा, इलेक्शन के बाद हमें नहीं पता कि कौन सी सरकार आएगी। हो सकता है एनडीए आ जाए, हो सकता है कोई और सरकार आ जाए, कोई भी सरकार आ जाए, तो वो अपने अकॉर्डिंग क्या करेगी, स्कीम्स लेकर आएगी, budget बनाएगी, वो अपना अलग तरीके से सब कुछ काम जो है करेगी। तो ये जो सरकार, जो जाने वाली सरकार है, अभी इलेक्शन से पहले की जो लास्ट वाली जो सरकार है, वो इंटरिम budget ही लेकर आती है। और इसके अंदर होता है वोट ऑन अकाउंट का ऑप्शन, वोट ऑन अकाउंट का ऑप्शन होता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें थी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, इनको समझते रहिए और साथ के साथ कॉपी में नोट डाउन करते चलिए। तो अगर हम यहाँ पर भी देखें कि इंटरिम budget में क्या होता है कि गवर्नमेंट की सारी एंटीसिपेटेड रिसिप्ट एक्सपेंडिचर होती हैं जब तक कि नई सरकार ना बन जाए। तो ये पहला डिफरेंस हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। और फुल budget में क्या होता है कि यहाँ पर सरकार की सारी अर्निंग, स्पेंडिंग, एलोकेशन और पॉलिसी का डिक्लेरेशन होता है, जो कि यहाँ पर नहीं होता अभी, ठीक है। अच्छा, सेकंड डिफरेंस क्या है, इंटरिम budget जो है पूरी फाइनेंशियल डिटेल देता है ट्रांजिशनल पीरियड के लिए, छोटा सा जो पीरियड है उस पीरियड के लिए, और जो पिछले सरकार में जो उसने काम करे हैं, पिछले सालों में जो काम करे हैं ना, उन सब के बारे में बताएंगे। इस बार भी निर्मला सीतारमन ने अपने पिछले दस सालों के बारे में बताया है, ठीक है। और फुल budget में क्या होता है कि इसके अंदर सारी नेशनल इकोनॉमिक ट्रेजेक्ट्री है पूरे फिस्कल ईयर की। अब ये देखो, जो नई सरकार है, न्यू गवर्नमेंट जो है, अपना budget पेश करेगी जुलाई 2024 में। अभी budget एक फिर से आएगा कि ये तो इंटरिम था, ठीक है ना, अभी एक और आएगा जब हमारे इलेक्शन हो जाएंगे, नई सरकार बन जाएगी, और ये जो budget आएगा ये एक अप्रैल 2024 से इफेक्टिव में हो जाएगा। चलो ये इंटरिम वाला, चलो आगे चलते हैं। अब इसकी हाईलाइट है, देखो अब ये जो हम budget डिस्कस कर रहे हैं इसकी हाईलाइट्स हम यहाँ से शुरू करते हैं। तो पहला क्या है, पहला है विकसित भारत की भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र, विकसित राष्ट्र का मतलब क्या हो गया कि डेवलप्ड कंट्री बनाने का लक्ष्य रखा गया है, टारगेट रखा गया है। तो पहले हमने क्या पढ़ा, विकसित भारत। अब विकसित भारत कैसे, अब देखो ये टर्म आपको याद रखनी है कि विकसित भारत दी गई है, सरकार ने जो टर्म दी है विकसित भारत दी है, और दो हज़ार सैंतालीस, अब दो हज़ार सैंतालीस क्यों है, क्योंकि हमारी आज़ादी को सौ साल हो जाएंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ था, तो दो हज़ार सैंतालीस तक क्या हो गए, सौ साल हो गए। तो हमारा ये सपना है कि हमारा देश डेवलप्ड कंट्रीज़ की तरह हो जाए, जैसे कि वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो इसमें जो डेवलप मंत्रा है वो क्या दे रखा है, वो है सबका साथ सबका विकास। पहले तो ये होगा, उसके बाद जब विकास होता चला जाएगा, सीधी सी बात है, सबको विश्वास भी आ जाएगा कि हाँ भैया विकास हो रहा है, विश्वास हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पर सरकार ने ट्रिनिटी की बात करी है, मतलब तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें ली हैं, वो है डेमोग्राफी, डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी। अब देखो डेमोग्राफी तो हम सब जानते हैं कि हमारा देश जो है most populous country of the world बन चुका है, ये हम हम सभी को पता है। लेकिन मोस्ट पॉपुलस वर्ल्ड तो है, उसके साथ साथ मोस्ट यंगेस्ट कंट्री भी है हमारा देश। क्या है? मोस्ट यंगेस्ट कंट्री। और जो कंट्री यंग होती है ना, उसके पास ही सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी होती है कि वो जल्द से जल्द डेवलप हो सके, उसकी इकोनॉमी एकदम दौड़े भागे खूब तेज तेज हो, वो जो देश है उसके डेवलप्ड होने के चांसेस बहुत जल्दी जल्दी होते हैं। तो ये इसीलिए यहाँ पे डेमोग्राफी को डिविडेंड बनाने की बात कही है यहाँ पर। और डेमोक्रेसी तो हमारे देश में है ही कि यहाँ पे लोक लोकतंत्र है, लोगों की चलती है, और डाइवर्सिटी को लेते हुए सबका सभी लोग प्रयास करेंगे और दो हज़ार सैंतालीस तक डेवलप्ड इंडिया बन जाएगा, ये बात कही गई है। चलिए आगे चलते हैं। अब है यहाँ पर पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है, प्रोविज़न रखा गया है कि यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य की सरकारों को 50 साल तक इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा, जिससे कि सारी स्टेट गवर्नमेंट, हमारे यहाँ पर कितने हैं, 28 राज्य हैं, तो ये जो 28 राज्यों की जो सरकारें हैं वो अपने अपने यहाँ पर लोन लेकर के क्या करें, अपने अपने देश के अपने राज्यों को आगे बढ़ा सकें और डेवलप्ड इंडिया बना सकें, ठीक है। क्योंकि जब राज्य डेवलप्ड होएंगे, आगे बढ़ेंगे, इकोनॉमी उनकी आगे बढ़ेगी, तो जाहिर सी बात है कि हमारा पूरा देश भी आगे ही बढ़ेगा। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत सरकार ने गरीबों, महिलाओं और किसानों पर जोर दिया है और इसी का परिणाम ये हुआ है कि पिछले 10 सालों में 25 करोड़ लोगों को बहुआयामी गरीबी से ऊपर उठाया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुआयामी गरीबी का मतलब है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी से हमारे देश में पिछले 10 सालों में 25 करोड़ लोग बाहर आ गए हैं, ठीक है। मतलब पॉवर्टी जो है हमारे देश में कम हुई है। ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि कितने करोड़ लोग ऊपर उठे हैं और कितने सालों में उठे हैं, तो 25 करोड़ लोग ऊपर उठे हैं, ठीक है। अब देखो, अब इसी चीज़ को हाईलाइट यहाँ पे ज़्यादा इन्होंने किया है क्योंकि पीएम मोदी ने पहले ये बात कही थी कि उन्होंने क्या बोला था कि उनकी नज़रों में चार कास्ट हैं बहुत बड़ी बड़ी। वो चार कास्ट कौन कौन सी है? एक तो पुअर है मतलब गरीब लोग हो गए, दूसरा यूथ हो गया, तीसरा वुमेन हो गई और चौथे फार्मर्स हो गए। कि अगर हम लोगों ने मतलब भारत सरकार ने अगर गरीबों, महिलाओं और फार्मर्स और यूथ को आगे बढ़ा दिया तो समझ जाना कि इंडिया डेवलप हो चुका है। अब डेवलप भैया हो चुका है, है ही सच्चाई, क्योंकि गरीब आगे बढ़ेगा तो गरीबी अपना ख़त्म हो जाएगी, वुमेन्स आगे बढ़ेंगी जो कि पीछे हैं आज भी, तो भी हमारी जो क्या होगी, विदेशों में हमारी उनकी नज़रों में इज्जत बनेगी। यूथ जो कि आजकल अनएम्प्लॉयड है, अनस्किल्ड है, अगर वो आगे बढ़ जाएगा तो भी क्या होगा, सशक्त बन जाएगा, है ना। यूथ सशक्त होगा, महिला सशक्त होगी, फार्मर सशक्त हो जाएंगे, क्योंकि फार्मर की हालत बहुत बुरी है। तो ये चार सेक्शन या कहिए पीएम मोदी ने उनको कास्ट कहा है कि अगर ये चार कास्टें सुधर गई तो समझ लो कि हमारा देश डेवलप्ड हो गया। चलो अब अगला पॉइंट है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत अभी क्या हुआ है, पिछले दस सालों में अस्सी करोड़ गरीब परिवारों को मुफ्त राशन दिया गया है। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना ये वही योजना है जिसको कि कोविड नाइन्टीन में भी इससे बहुत हेल्प हुई थी लोगों की, है ना। अब देखो इसके तहत बीपीएल वाले कार्ड, जिन जिन लोगों के पास बीपीएल के कार्ड होते हैं उन परिवारों को हर महीने चार किलो गेहूं और एक किलोग्राम चावल फ्री दिया जाता है। यहाँ फ्री की बात है। अब है पीएम मुद्रा योजना। पीएम मुद्रा योजना में क्या है कि अभी तक भारत सरकार ने साढ़े बाईस लाख करोड़ रुपए का क्या दिया है, लोन दिया है, ठीक है। क्या दिया है, लोन दिया है। तिरालीस करोड़ लोगों को लोन दिया है साढ़े बाईस लाख का। कि पीएम मुद्रा में क्या होता है, लोग लोन दे लेते हैं और अपना बिजनेस खुद शुरू करते हैं। अब देखो पीएम फसल बीमा योजना ये भी है, इसमें चार करोड़ किसानों को लाभ मिला है। चलो अगला पॉइंट देख लेते हैं। अगला पॉइंट है कि यहाँ पे क्रॉप इंश्योरेंस, पीएम फसल बीमा योजना में चार करोड़ फार्मर्स को क्रॉप इंश्योरेंस दिया गया है। अब अगला पॉइंट है पीएम किसान सम्मान योजना, इसमें 11.8 करोड़ किसानों को सीधी वित्तीय सहायता दी गई है। सीधी वित्तीय सहायता मतलब डायरेक्ट फाइनेंशियल असिस्टेंट दी गई है। कितने लोगों को? 11.8 करोड़ लोगों को पीएम किसान योजना के तहत। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जो पॉइंट है इंपॉर्टेंट है। चलो पीएम स्वनिधि है। पीएम स्वनिधि किसके लिए थी? स्ट्रीट वेंडर्स के लोगों के लिए थी कि उनको यहाँ पर ऋण प्रदान मतलब लोन दिया जाता है, है ना। चलो अब पीएम स्वनिधि, हाँ ये स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो खोमचे वाले होते हैं, रेडी खोमचे जिन पे लोग स्ट्रीट फूड जाके खाते हैं या फिर और सब्जी वगैरह जो बिकती हैं ये सब, ठीक है। अब है पीएम जनधन। जनधन है चौंतीस लाख करोड़ रुपए के डीबीटी से। डीबीटी मतलब है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, उनके बैंक अकाउंट में ही डायरेक्ट पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है और इस चीज़ से क्या होती है, लीकेज नहीं होती। लीकेज नहीं होगी तो क्या होगा, सरकार की अपना सेविंग हो जाएगी। तो सरकार को क्या हुआ है, टू पॉइंट सात लाख करोड़ की बचत हुई है डीबीटी के जरिए। उन्होंने डीबीटी यूज़ करा है, डिजिटल अकाउंट्स यूज़ करे हैं। अब है औसत वास्तविक आय में, अब ये जो है ये अनुमान है कि जो औसत वास्तविक आय है मतलब जो एवरेज रियल इनकम है हर इंसान की, वो लगभग लगभग पचास परसेंट बढ़ गई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखो ये अप्रॉक्सीमेटली है, एग्जैक्ट पचास नहीं है, वैसे तो शायद फोर्टी थ्री पॉइंट समथिंग है, इतना परसेंट है कुछ ये, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है ये कि सरकार ने ये बोला है कि हमारे दस सालों के शासन में क्या हुआ है, पचास परसेंट की गरीबी, सॉरी पचास परसेंट की इनकम जो है वो बढ़ गई है। अब इन्फ्लेशन जो इनके यहाँ पर हुआ है इनके पीरियड में, वो ये कह रहे हैं कि यहाँ पर मॉडरेट हुआ है, मतलब ज़्यादा महंगाई नहीं हुई इनकी नज़रों में। ठीक है, चलिए अब है स्किल इंडिया मिशन, मतलब कौशल विकास मिशन। इसके अंदर क्योंकि स्किल की बा, बा, बात है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या है, तीन हज़ार नए I T I's भी स्थापित किए गए हैं। अब देखो यहाँ पर स्किल इंडिया मिशन है, यहाँ पर स्किल I T I में क्या होता है, I T I में लोग ट्रेनिंग लेते हैं, है ना, कमर्शियल ट्रेनिंग लेते हैं, वो वोकेशनल। तो यहाँ पे 1.4 करोड़ यूथ को स्किल करा है और रीस्किल करा है, और इसके लिए क्या है, तीन हज़ार नए I T I's. ये आई I T नहीं है, आई I T जो होता है बड़े बड़े इंजीनियरिंग जहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम होता है, ये I T I's हैं जहाँ पर बारहवीं के बाद यहाँ पे कोई भी आप वोकेशनल कोर्स कर सकते हो, ये वो वाली बातें हैं। अब देखो इन्होंने ये भी बोला है कि फीमेल एनरोलमेंट जो है हायर एजुकेशन में वो 28 परसेंट बढ़ा है। कि जो हायर एजुकेशन का मतलब क्या है, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, इसके अंदर फीमेल्स जो है अब पहले से ज़्यादा बढ़ रही हैं, पढ़ रही हैं, और 28 परसेंट जो है इनका इंक्रीज़ हो गया पिछले 10 सालों में। स्टेम कोर्सेज में भी ये आगे आई हैं, इसमें 43 परसेंट का एनरोलमेंट हुआ है, और ये वन ऑफ द हाईएस्ट है पूरे संसार में, बोले पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा आता है कि हमारे यहाँ पर लड़कियाँ जो है परसेंटेज में आगे बढ़ी हैं। स्टेम कोर्सेज क्या होते हैं, इसमें है साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स, कि लड़कियाँ ज़्यादातर क्या करती हैं, आर्ट्स वगैरह लेती हैं, लेकिन यहाँ पर साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग और मैथ में लड़कियाँ आगे आई हैं, गर्ल्स आगे आई हैं। ठीक है, चलो अब यहाँ पर और भी उपलब्धियाँ बताई गई हैं अपनी कि ट्रिपल तलाक जो है, ट्रिपल तलाक जो हटा दिया है, और वन थर्ड मतलब तैंतीस परसेंट जो सीट हैं वो वुमेंस के लिए पार्लियामेंट में या स्टेट असेंबली में रिजर्व करी गई हैं। सत्तर परसेंट हाउसेज जो हैं पीएम आवास योजना के तहत वुमेन को दिए गए हैं, तो इस चीज़ से वुमेन की डिग्निटी पहले से बढ़ी है, ये बात कही गई है। अब है 2024 का जो रक्षा जो खर्चा है, डिफेंस का जो एक्सपेंडिचर है, वो 1.1 परसेंट बढ़ाने की बात कही गई है। हालांकि इसका जो बड़ा हिस्सा है पेंशन और सैलरी के लिए होगा। ऐसा नहीं है कि कि जो 1.1 जो परसेंट जो ये लोग बढ़ा रहे हैं वो उससे सारे बड़े बड़े हथियार बनेंगे, नहीं, वो पेंशन और सैलरी में जाएंगे, बड़े बड़े खर्चे इनमें है ये। अब 2024 का ये वही चीज़ है, इंक्रीमेंट इन डिफेंस एक्सपेंडिचर। अब है प्रधानमंत्री आवास योजना, इसमें क्या है कि ग्रामीण क्षेत्र के तीन करोड़ घरों को बनाने का लक्ष्य प्राप्त किया है। अगले पाँच वर्षों में दो करोड़ और नए घर बनाए जाएंगे। किसके अंदर है? प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसके अंदर लोगों को घर दिए जाते हैं। ठीक, अब यह है भारत के हर सपने को पूरा करने के लिए थ्री डी ट्रिनिटी, जो हमने भी पीछे ऊपर बात करी थी ना, डेमोग्राफी की, डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी, तो उसकी बात भी कही है यहाँ पर।
निर्मला सीतारमन ने इसकी बात भी कही है। अब देखो, अब ये एक स्कीम है रूफ टॉप सोलराइजेशन, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो और याद भी कर लो इसको। एक करोड़ हाउस होल्ड मतलब एक करोड़ घरों की छतों पर क्या लगाया जाएगा, यहाँ पर सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे, जिससे कि उनको फ्री इलेक्ट्रिसिटी दी जा सके, बिजली मुफ्त में दी जाएगी। कितनी? 300 यूनिट की, सिर्फ कितनी? 300 यूनिट की। अब एक है C N G, P N G and compressed biogas की अनिवार्य, अनिवार्य ब्लेंडिंग होगी। देखो यहाँ पे नेट ज़ीरो। अब हमारे देश का लक्ष्य क्या है, इंडिया का लक्ष्य है कि 2070 तक हम लोग नेट ज़ीरो बन जाएंगे। नेट ज़ीरो का मतलब क्या है कि जितना भी हमारे मैन्युफैक्चरिंग में कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन होगा, कार्बन का एमिशन जो होगा या ऐसी, अ, अ, ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होगा, उतना ही हम लोग एब्जॉर्ब भी कर लें एनवायरनमेंट से। वो किससे? ग्रीन तरीके से, है ना, सब कुछ ग्रीन तरीके से हो, एनवायरनमेंट में ज़्यादा पोल्यूशन ना फैलाएं। तो ये है नेट ज़ीरो की बात। तो इंडिया ने बोला है वो 2070 तक ही हो पाएगा। अब उसके लिए कदम उठाया है, कौन सा कदम है? सीएनजी, पीएनजी और कंप्रेस्ड बायोगैस को ब्लेंड करा जाएगा। टोटल रूप से बायोफ्यूल्स ऐसे यूज़ नहीं करे जाएंगे, उसके अंदर ब्लेंडिंग की बात कही है, जिससे कि हम इस चीज़ के लिए भी अपना काम शुरू करते हैं अब करने के लिए। नेक्स्ट है कि ई बसेस के प्रयोग को प्रोत्साहित किया गया है। देखो ये भी इसी से रिलेटेड है, ई बसेस पॉल्यूशन नहीं होता है इनसे, ठीक है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क में जो अभी जो हमारी बसेस चलती हैं उसमें तो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, पेट्रोल वगैरह, लेकिन इनमें नहीं होगा। अब देखो बायो मैन्युफैक्चरिंग एंड फाउंड्री की नई योजना शुरू की जाएगी। ये एक नई स्कीम है जिसमें बायो मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री और बायो फाउंड्री ये लॉन्च करी जाएगी, जिससे कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली ये अल्टरनेटिव दिया है यहाँ पर, ठीक है। अब क्या है, अब आशाकर्मी और आंगनवाड़ी कर्मचारी को भी आयुष्मान भारत योजना के तहत सुविधा दी जाएगी। हेल्थ कवर दिया जाएगा आयुष्मान भारत स्कीम में, किसको? आशा और आंगनवाड़ी वर्कर्स को और दूसरे जो हेल्पर्स होते हैं उनको। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वाइकल कैंसर को रोकने के लिए बालिकाओं को मुफ्त टीकाकरण दिया जाएगा, फ्री में दिया जाएगा सर्वाइकल कैंसर के लिए 9 से 14 साल तक की गर्ल्स को, ठीक। अब है सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 को भी आगे बढ़ावा दिया गया है, जिससे कि न्यूट्रिशन दिया जा सके, मतलब पोषण दिया जा सके, और अर्ली चाइल्डहुड केयर जैसे कि आंगनवाड़ी वगैरह में दी जाती है, बचपन से ही चाइल्डहुड में उनकी देख रेख हो सके, डेवलपमेंट हो सके। तो ये है सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0, ये स्कीम है, ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, इस पॉइंट को नोट कर लो। अब एक है you win platform, ये देखो you win You win platform, ये एक प्लेट ये ये एक पोर्टल है, प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर कि जो हमारे देश में इम्यूनाइजेशन होता है ना, मिशन इंद्रधनुष में क्या होता है, लोगों को, छोटे छोटे बच्चों को पोलियो वगैरह के लिए टीकाकरण के लिए किया जाता है। तो इसके अंदर यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्री का लेखा जोखा रखा जाएगा कि कहाँ कहाँ पर हो गया है, किन किन इलाकों में नहीं हुआ है, कहाँ हमें देना है, कितना लक्ष्य पूरा हो गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि you win platform ये पेपर में आ सकता है, किससे रिलेटेड है, ये एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलो आगे चलते हैं। अब ये है नैनो डीएपी का प्रयोग। नैनो डीएपी क्या है? नैनो डीएपी एक फर्टिलाइज़र है, मतलब आ, क्या बोलते हैं इसको, खाद है ना, फर्टिलाइज़र, ये वो है जैसे यूरिया होता है, जैसे खेतों में डालते हैं जैसे कि अच्छी उपज होती है। तो अब ये जो है नैनो डीएपी, ये सभी एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स मतलब कृषि जलवायु में यूज़ करा जाएगा, जिससे कि हमारी उपज क्या हो, बहुत अच्छी हो, नैनो डीएपी। चलो अब है आत्मनिर्भर ऑयल सीड अभियान। एक स्कीम ये भी है कि हम अभी तक तो जो है इंडिया वाले ऑयल सीड में आत्मनिर्भर नहीं है, बहुत सारा हम लोग इंपोर्ट करते हैं बाहर के लोगों से। तो अभी हमने क्या बोला है अपने budget में कि आत्मनिर्भर ऑयल सीड अभियान हम चलाएंगे और क्या होगा, आत्मनिर्भरता हम लोग अचीव कर लेंगे। जैसे कि तिलहन, दलहन, दलहन नहीं सॉरी तिलहन जो होता है, सरसों का तेल हो गया, तिल हो गया, मूंगफली का तेल, इन सब में। अब है इम्प्लीमेंटेशन ऑफ प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की इसका भी इम्प्लीमेंटेशन करेंगे और इस चीज़ को करने से क्या होगा, क्या बढ़ाएंगे हम, एक्वाकल्चर की प्रोडक्टिविटी। एक्वाकल्चर का मतलब क्या है, यहाँ पर ब्लू इकोनॉमी की बात हो रही है। तो ब्लू इकोनॉमी में क्या होता है, जैसे कि फिश, मछली पालन होता है, है ना, झींगा हो गया, और भी बहुत सारे जीव होते हैं जिन्हें लोग खाते हैं, तो वो सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, उनके प्रोडक्टिविटी को हम लोग बढ़ाएंगे, एक्सपोर्ट को बढ़ावा देंगे, एक्सपोर्ट को डबल कर देंगे और जिससे कि रोजगार के अवसर बढ़ेंगे और अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट का मतलब है कि निर्यात, मतलब हम दूसरे देशों में भी यहाँ से क्या करेंगे, निर्यात करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ पर क्या है, कोस्ट लाइन बहुत ज़्यादा लंबी है, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो अपॉर्चुनिटी ही अपॉर्चुनिटी है, अवसर ही अवसर है, देखने वाली बात है बस। तो अब हमारी सरकार इन वाली चीज़ों पर, ब्लू इकोनॉमी पर बहुत काम कर रही है, ठीक है। चलो अब सरकार ने एक बात और बोली है कि यहाँ पर प्राइवेट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो है वो सरकार प्रमोट करेगी post harvest activity. Post harvest activity मतलब क्या होता है कि फसल के कटने वाली जो गतिविधियां हैं, एक्टिविटियां हैं, क्योंकि फसल के कटने के बाद क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग होती है, ठीक है ना। तो उसी मैन्युफैक्चरिंग के बाद क्या होगा, फिर एक्सपोर्ट होगा। तो इसीलिए सरकार क्या करेगी, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट बढ़ाएगी, पैसा डालेगी, पब्लिक मतलब गवर्नमेंट की तरफ से भी और प्राइवेट की तरफ से भी यहाँ अपॉर्चुनिटी दे रही है सरकार।
इसी तरह से पाँच इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क्स बनाए जाएँगे, जो मैंने अभी बोला है। एक्वा पार्क क्या है? ब्लू इकोनॉमी से रिलेटेड है यहाँ पर। चलो, अब यह है चालीस हज़ार रेल बोगियों को वंदे भारत मानकों के अनुरूप बदला जाएगा। अब देखो यहाँ पे चालीस हज़ार बोगीज की बात करी गई है और उन्हें कैसा करा जाएगा? यहाँ पर वंदे भारत जो ट्रेन है ना हमारे देश की, उसके जैसी यहाँ पर सेफ्टी, फैसिलिटी, कन्वीनियंस पैसेंजर को यहाँ पर दी जाएँगी। ये इम्पोर्टेंट है। चलो, वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन ने तीन नई रेलवे कॉरिडोर्स को बनाने की घोषणा करी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कितने कॉरिडोर्स को बनाने की बात कही है? तीन को। कौन कौन से हैं वो? एक तो है एनर्जी, मिनरल और सीमेंट के लिए। क्यों? क्योंकि अभी क्या होता है अभी के फ़िलहाल में कि ट्रैफिक इतना ज़्यादा है कि माल का जो ढुलाई है, आवाजाही है, वो करेक्ट टाइम पे नहीं हो पाती। तो इसके लिए यहाँ पे कॉरिडोर्स बनाने की बात कही है जिससे कि डिले ना हो कुछ भी, ठीक है। तो एनर्जी का जितना भी माल होगा, मिनरल्स जो होंगे, सीमेंट होंगे, उसके लिए अलग कॉरिडोर बनाया जाएगा। इसी तरह से पोर्ट की कनेक्टिविटी के लिए कॉरिडोर बनाया जाएगा और एक आएगा हाई ट्रैफिक डेंसिटी, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है, वही वाली बात है। तो इन तीनों चीज़ों पर यहाँ पर जोर दिया गया है। अब है promotion of urban trans promotion of urban transformation via metro rail और नमो भारत। ये देखो मेट्रो रेल है, मेट्रो रेल बनाई जाएँगी और नमो भारत ट्रेन्स। अब नमो भारत ट्रेन क्या है? ये भी सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। जैसे कि अभी बनी थी ये तो दिल्ली से गाज़ियाबाद और मेरठ, इन तीनों के बीच में ये चली है, ठीक है ना। तो इसी तरह से अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन मतलब क्या है कि अर्बन शहरी इलाकों में हम लोग क्या करेंगे, उनकी तस्वीर को ऐसे ही वाता क्या बोलते हैं ये यातायात के साधनों से उनको हम जो है और आगे लेकर जाएँगे, ठीक है। अब है इसमें एक चीज़ और है, देखो नेशनल हाईवे वाली बात कही गई है। नेशनल हाईवे फाइनेंशियल ईयर 2015 में सिर्फ कितने थे? 97,991 किलोमीटर थे, लेकिन अभी 2022 में कितने हो गए ये? एक लाख चवालीस हज़ार छः सौ चौंतीस किलोमीटर। तो ये बढ़ गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कितना बड़ा है। अब है स्वयं सहायता समूह, मतलब सेल्फ हेल्प ग्रुप की बात कही गई यहाँ पर। अभी उसकी मदद से क्या है कि एक करोड़ महिलाएँ जो हैं वो लखपति दीदी उनके बनने का सपना पूरा हुआ है। अब लखपति दीदी स्कीम में है क्या? देखो लखपति दीदी स्कीम में सेल्फ हेल्प ग्रुप की सहायता से यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर स्किल की ट्रेनिंग दी जाती है। किसकी स्किल की ट्रेनिंग दी जाती है? जिससे कि स्किल सीख कर क्या होगा कि महिलाएँ जो हैं वो पैसा कमाएँगी, ठीक है। अब इस चीज़ से क्या होंगी, वो फाइनेंशियली स्ट्रांग हो जाएँगी, ठीक है। और यहाँ पर बहुत सारी महिलाओं ने अपना खुद का बिजनेस भी खोला है।
एक लाख सॉरी एक करोड़ महिलाएँ जो हैं वो लखपति दीदी बन चुकी है, उनका बिजनेस एस्टेब्लिश हो चुका है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब लखपति दीदी का लक्ष्य दो करोड़ से बढ़ाकर तीन करोड़ किया गया है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट है, सरकार अगले वित्त वर्ष में बुनियादी ढांचे मतलब बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण में 11.11 करोड़ रुपए खर्च करेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर हमारे देश में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण के लिए पैसा दिया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंग्लिश में है ये कि budget में क्या दिया गया है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर होना बहुत ज़रूरी होता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर से ही रिवेन्यू बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है, भविष्य में आता है। चलिए अब हाँ, इस चीज़ से क्या होगा कि हमारा जो इंडिया है वो फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी 2027 तक बनने का जो सपना है उसकी तरफ ये अग्रसर है ये। अब देखो लक्षद्वीप जो हमारा इंडिया है ये यहाँ पर, यहाँ पर लक्षद्वीप है। अब लक्षद्वीप सहित यहाँ पर बहुत सारे द्वीप हैं, वहाँ पर बंदरगाह की कनेक्टिविटी की सुविधाओं के लिए परियोजनाएँ शुरू की जाएंगी कि यहाँ पर टूरिज्म बढ़ सके, कनेक्टिविटी बढ़ सके और बहुत सी चीज़ें हैं, तो ये उसके लिए बोला गया है। और 2030 तक 100 मिलियन टन कोयला उसका गैसीकरण और द्रवीकरण की क्षमता की स्थापित की जाएगी कि यहाँ पर, यहाँ पर पॉल्यूशन से, पॉल्यूशन को कम करने की बात कही है भविष्य में, ठीक है। चलिए अब देखो, अब है वित्त वर्ष 2025 में बुनियादी ढांचा व्यय सकल घरेलू उत्पाद मतलब है जीडीपी, बुनियादी ढांचा इंफ्रास्ट्रक्चर वाली बात है, उसका 3.4 परसेंट होने का अनुमान है। ये 2025 का यह अनुमान लगाया गया है ये कि 3.4 परसेंट होगा। अब देखो 2025 के लिए राजकोषीय घाटा मतलब फिस्कल डेफिसिट जो है वो उसका क्या आंका गया है, 5.1 परसेंट आंका गया है कि अभी फिस्कल डेफिसिट 5.1 परसेंट होगा, ठीक है। और फिस्कल डेफिसिट 5.9 परसेंट है 2023 और 24 के लिए, और ये था 2025 के लिए, तो ये इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अब हमने सारी बातें करी हैं, अब ये देख लेते हैं कि पैसा आता कहाँ से है और जाता कहाँ से है। जैसे कि हमारी फैमिली में होती है इनकम आती है अलग अलग स्रोतों से, ऐसी ही सरकार की इनकम है, तो वो कहाँ कहाँ से आती है कि रुपी मतलब पैसा कहाँ से आता है। देखो सबसे ज़्यादा आता है अट्ठाईस परसेंट, कितना अट्ठाईस परसेंट आता है बोरोइंग से, मतलब उधारी से सबसे ज़्यादा पैसा लेती है सरकार, ठीक है। अब उसके बाद आता है इनकम टैक्स से, ये है उन्नीस परसेंट जो हम हम जैसे लोग देते हैं, जब हमारी नौकरियां लग जाती हैं, है ना, या बिजनेस होते हैं तो उसमें हम सरकार को इनकम टैक्स देते हैं डायरेक्ट, तो ये वही वाली बात है कि उन्नीस परसेंट सरकार को यहाँ से मिलता है। कॉरपोरेट टैक्स मिलता है सत्रह परसेंट और जीएसटी मिलता है अट्ठारह परसेंट। अब ये मोटी मोटी बातें थी कि ये ये मोटा मोटा हमें पता होना चाहिए कि ये कहाँ से आता है, कहाँ पे जाता है, ठीक है। अगर हिंदी में देखें तो उधार और अन्य सेवाएं, उधारी से आया अट्ठाईस परसेंट, ठीक है, जीएसटी से अठारह परसेंट आया है, कॉरपोरेट कर से सत्रह परसेंट आया है और आय से, इनकम से आया है उन्नीस परसेंट। चलो अब ये आ तो गया, अब हम ये सरकार जो है, हमारी जो सरकारें हैं इसे खर्च कैसे करती हैं, तो सबसे ज़्यादा खर्च करेंगी बीस परसेंट इंटरेस्ट पे में। अब देखो उधार लिया है तो उसकी ब्याज तो देनी होगी, सीधी सी बात है, और और भी बहुत सारे इंटरेस्ट होते हैं, मतलब ब्याजें होती हैं वो देनी होती हैं, तो सबसे ज़्यादा बीस परसेंट यहाँ पे खर्चा होता है, ठीक है। और बीस परसेंट है यहाँ पर स्टेट का शेयर जो है टैक्सेस और ड्यूटीज़ यहाँ पर देना होता है, तो बीस परसेंट यहाँ हो गया, बीस परसेंट यहाँ पर हो गया। अब है फाइनेंस कमीशन और अदर ट्रांसफ़र, इसमें आठ परसेंट होता है, कितना है, आठ परसेंट। अब है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, ये है सोलह परसेंट। सेंट्रल सेक्टर स्कीम वो स्कीम होती है जिन्हें कि हंड्रेड परसेंट खर्चा सेंट्रल मतलब यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है, स्टेट नहीं देता, तो यहाँ पर है सोलह परसेंट। और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम वो होती है जिसमें कि सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट दोनों का अपना अपना शेयर होता है, चाहे वो साठ रेशो चालीस का हो या फिर वो नब्बे रेशो दस का हो, यहाँ पर दोनों का शेयर होता है। तो यहाँ पर है अठारह परसेंट, अठारह परसेंट यहाँ पे दिया जाता है पैसा। सब्सिडी में है छः परसेंट, डिफेंस में है आठ परसेंट, ठीक है, ये मोटा मोटा है यहाँ पर। चलो अगर इसे हिंदी में देखें तो हिंदी में भी यही है, मतलब ब्याज का भुगतान है बीस परसेंट और करों और शुल्कों के राज्य का भाग है बीस परसेंट, ठीक है। वित्तीय आयोग और जो फाइनेंस कमीशन दे रहा है आठ परसेंट वो हो गया। और ये है केंद्र क्षेत्र की योजनाएं, केंद्रीय द्वारा प्रायोजित योजनाएं, ठीक है, आठ परसेंट। चलो अब अब देखो, अब यहाँ पर क्या क्या कहा गया है कि लास्ट दस सालों में, पिछले दस सालों में टैक्स पेयर का बेस बढ़ा है, मतलब टैक्स पे करने वाले जो लोगों की जो संख्या है वो पहले से ज़्यादा हो गई है, वो ज़्यादा हो गई है, ठीक है। और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस में, ठीक है, कोई बदलाव नहीं हुआ है, सेम ही टैक्स के रेट हैं। इनकम टैक्स स्लैब में भी कोई बदलाव नहीं किया गया है, कोई चेंज नहीं है टैक्स स्लैब में। चलो अब है कॉरपोरेट टैक्स बाईस percent, for corporate tax बाईस percent for existing domestic companies और पंद्रह परसेंट है कुछ नई मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के लिए, इनके लिए है पंद्रह परसेंट और कॉरपोरेट के लिए है बाईस परसेंट। अब no tax liability for tax payer, सात लाख वाले लोग जो होंगे जिनकी इनकम सात लाख है उनके लिए कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं है, उन पर टैक्स नहीं लगेगा, ठीक है। सरकार व्यक्तिगत करदाताओं के लिए वित्त वर्ष 2010 तक लंबित दो हजार पच्चीस हजार तक की प्रत्यक्ष कर मांगों को वापस ले लेगी। यहाँ पर क्या है, डायरेक्ट टैक्स डिमांड जो है ना, आउटस्टैंडिंग डायरेक्ट टैक्स डिमांड, वो सरकार जो है 2010 तक के फाइनेंशियल ईयर तक में वापस ले लेगी। गवर्नमेंट टू एस्टेब्लिश, गवर्नमेंट क्या करेगी, एक लाख करोड़ कॉर्पस, मतलब एक लाख करोड़ रुपए देगी किस चीज़ के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए। डीप डिफेंस टेक्नोलॉजी, मतलब क्या है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में सरकार ने एक लाख करोड़ रुपए दिए हैं, जो अच्छी बात है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है ये वाला question. Finance minister gave a new definition to GDP. अब देखो उन्होंने क्या दिया है, गवर्नमेंट डेवलपमेंट और परफॉर्मेंस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि फाइनेंस मिनिस्टर ने क्या डेफिनेशन दी है। वैसे हम जो बोलते हैं वो बोलते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, लेकिन इन्होंने अपनी तरफ से अलग दी है, वो दी है गवर्नेंस, डेवलपमेंट और परफॉर्मेंस, इन्होंने अलग से उसकी व्याख्या कर दी है। ठीक है, तो आ, हाँ, ये हमारी वीडियो ख़त्म होती है। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, कोई सुझाव है तो वो भी बताएं, कोई डाउट है इसमें तो वो भी हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, आ, तो हमारी वीडियो को लाइक करें अगर अच्छी लगी है तो शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, इसको शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी लर्निंग।